कलपना जी ने कमांग संभाली है और जहांसी की रानी बनके यहां से जारगंड से मोधी जी को चनोती दे रही है उन्होंने हमन सोरें जी को जेल में क्यों डाला जेल में आदमी क्यों जाता है जेल में आदमी तब जाता है जब कोई अदालत जांच पूरी होने के बाद मुकदमा चलने के बाद ये आदेश पारित करती है कि इस आदमी ने ये अपराद किया, ये आदमी दोशी है, इसलिए इसको जेल बेजो इसलिए जेल जाता है, है कि नहीं है? कोई अदालत कहती हैं कि इस आदमी ने चोरी की, इस आदमी ने ब्रश़्टा चार किया, इस आदमी ने डखैती की, इस आदमी ने मर्डर किया, इस आदमी ने बलातकार किया, यह इसका दोशी है, इसको जेल मेज़ें थेंजे सryfol espec आप से डरते हैं और हेमन सोरेंजी वो जेल में रहेंगे कि बाहर आएंगे, ये आपके उपर निरुगर करेगा। अगर आप लोगों ने कमल का बटन दबाया, तो हेमनस ओर इन को जेल में रहना पड़ेगा। तो चार तारिक को नतीजे आएंगे, पांच तारिक को हेमन सोरेन आपके बीच में होंगे दोस्तों. भारत माता की इनकलाब वंडे मंच पे मौझूद जारखन के सम्मानित मुख्यमंत्री चंपई सोरेन साब मंच पे मौझूद पूर्व मुख्यमंत्री और मेरे भाई हेमन्त सोरेन जी की धरमपत्नी कलपना सोरेन जी जारखन सरकार के सभी मंत्री गन हमारे सांसप संजे सिंग जी यहां पे आएवे सभी विधायक गन इंडिया गठबंदन के सभी पदादिकारी और यहां इतनी भारी संख्या में आएवे मेरे सारे प्यारे बेनों भाईयों माताओं बुजर्गों बच्चों मेरा जोहार, नमशकार, प्रणाम सब को बहुत-बहुत इतनी संख्या में आए बहुत-बहुत शुक्रिया आप सब लोगों का आज मैं यहां पे अपने भाई हेमन सोरेन जी के समर्थन में आया हूँ लेकिन उसके पहले एक बात कहना चाहता हूँ लगबग आज से 35 साल पहले मैं जमशकपुर में नौकरी किया कर था था टाटा स्थील में 1989, 1989 से 1992 साल मैंने नौकरी की जीटी होस्टल में रहते थे, फिर उसके आद साक्ची फ्लैट्स में रहते थे तो जमशकपुर से पुराना नाता है, वो मोदी जी जो कहते है नाता वो वाला नाता नहीं, असली वाला नाता है मैं जेल से सीधा आप लोगों के बीच में आ रहा हूं, जेल से सीधा आप लोगों के बीच में आ रहा हूं, और एक दिन मैं अपनी जेल के सेल में बैठा हुआ था, तिहाड जेल के, और मैंने टीवी में देखा, वहां हर सेल में टीवी उपलब्द है सभी कैदियों को, टीवी में देखा कि सुप्रीम कोट ने मुझे 21 दिन की महलत दे दी कि जाओ और चुनाओ प्रचार करो, मुझे तो यकीन ही नी हुआ, मोधी जी ने पूरी कोशिश की, मोधी जी ने पूरी ताकत लगाई, कि केजरी वाल को बेल नहीं मिलनी चाहिए, लेकिन मेरे उपर बजरंग बली का आशिरवाद है, बजरंग बली के सामने मोधी जी की नहीं चली, बजरंग बली के सामने मोधी जी किनी चली और मुझे बेल मिल गई चमतकार हुआ एक तरह से और देखिए आज मैं आप लोगों के बीच में आ गया अब मेरे भाई हेमन सोरें जी जेल में है और मैं जानता हूँ कि जारखंड का बच्चा बच्चा हेमन सोरें जी से प्यार करता है प्यार करते हैं कि नहीं करते हैं कौन कौन प्यार करता है अपने हेमन सोरें से हाथ खड़े करके बताईए बच्चा बच्चा हेमन सोरें से प्यार करता है और मैं जानता हूँ इस वक्त आप लोगों के दिल पे क्या गुजर रही होगी मैं आप लोगों का दर्द समझ सकता हूँ कि आप लोगों को कितनी पीडा हो रही होगी कि आपके अपने हेमन सुरेन जिसे आप अपने परिवार का जिने आप अपने परिवार का हिस्सा मानते हैं वो आज एक राजनेतिक शड्यंत्र के दहत मोधी जी ने उनको जेल में डाल दिया मैं उन्हें अपना भाई मानता हूँ कलपना जी मेरी भावी है और मैं देख रहा हूँ किस तरह से कलपना जी ने कमान संभाली है और जहांसी की रानी बनके यहां से जारगंड से मोधी जी को चुनोती दे रही है मैंने बहार आके सोशल मीडिया पे इनके कई भाशन सुने और मुझे ये लगा कि जिस मन्शा से मोधी जी ने मेर को और हेमन सुरेन जी को जेल में डाला था मोजी जे ने ये सोचा था केजरी वाल को जेल में डाल दूँगा आम आदमी पार्टी बिखर जाएगी फिर मैं इनके M.L. ले खरीद लूँगा फिर इनकी पार्टी को तोड़ दूँगा इनकी दिल्ली में सरकार गिर जाएगी इनकी पंजाब में सरकार गिर जाएगी उसी तरह उन्हों से उन्होंने सोचा था कि मैं हेमन सोरेन को गिरफतार कर लूँगा इनके अम्मेले खरीद लूँगा जारखन मुक्ती मौर्चा तोड़ दूँगा इनकी सरकार गिर उल्टा हुआ बाई सब पूरा उल्टा हुआ जो आदमी गलत काम करता है अल्टिमेटली एक ताकत है जिसे हम भगवान कहते हैं भगवान देख रहा है दिल्ली के अंदर पार्टी के बिखरने की बजाए आम आदमी पार्टी एक परिवार की तरह एक साथ इतनी एक जुट हो गई हमारे सारे MLA, सारे सांसद, सारे काउंसलर जितने पार्टी के पदादी कारी थे सब एक जुट हो गए और डबल मेहनत के साथ मोधी जी को हराने में काम करने जुट गए हमारी दिल्ली की सरकार नीगिरी हमारी पंजाब की सरकार नीगिरी उसी तरह से मैं भी देख रहा था जारखंड मुक्ती मोर्चा उन्होंने सोचा था जारखंड मुक्ती मोर्चा को तोड़ देंगे उल्टा हुआ पूरे जारखंड के अंदर ऐसी उर्जा आई है ऐसी उर्जा आई है मोदी जी को हराने के लिए कि पिछली बार तो एक या दो सीट आई थी इस बार आपको कितनी सीट दोगे कितनी सीट दोगे कसम खाके जानी है आज 14 की 14 सीट इस बार इंडिया गटबंदन को आनी चाहिए एक चीज है जो आप लोगों को भी नहीं पता दिल्ली के लोग दिल्ली के धाई करोड़ लोग हेमन सोरेंजी के और जारखंड की जनता के तहे दिल से आभारी हैं क्यूं? कुरोना के टाइम में हेमन सोरेंजी ने व्यक्तिगत तोर पे दिल्ली के लोगों की मदद की थी हमारे पास ऑक्सीजन नहीं थी ओक्सीजन की दिल्ली में बहुत कमी थी अमारे अस्पिताल में बहुत लोग मर रहे थे मैंने हमन सोरेंजी को फोन किया और उन्होंने तुरंट हाथ की हाथ क्योंकि जारखंड के अंदर कई सारी ऐसी इंडस्ट्री है टाटा स्टील है और बहुत सारी इंडस्ट्री है जहां ऑक्सीजन पैदा की जाती है ऑक्सीजन बनाई जाती है उन्होंने तुरंट मेरे लिए ऑक्सीजन का इंतजाम किया और दिल्ली के लिए ऑक्सीजन रवाना कर दी तो आज मैं यहाँ पर हेमन सोरें जी को और जारखंड की जनता को दिल्ली के लोगों की तरफ से संदेश लेके आया हूँ दिल्ली के लोग हेमन सोरें जी को कहना चाहते हैं We all love you, we miss you उन्होंने हेमन सोरें जी को जेल में क्यों डाला जेल में आदमी क्यों जाता है जेल में आदमी तब जाता है जब कोई अदालत जांच पूरी होने के बाद मुकदमा चलने के बाद ये आदेश पारित करती है कि इस आदमी ने ये अपराद किया ये आदमी दोशी है इसलिए इसको जेल भेजो इसलिए जेल जाता है है की नहीं है कोई अदालत कहती है कि इस आदमी ने चोरी की, इस आदमी ने ब्रश्टाचार किया, इस आदमी ने डकैती की, इस आदमी ने मर्डर किया, इस आदमी ने बलातकार किया, ये इसका दोशी है, इसको जेल बेजो हेमन सुरेन जी के पास खिलाफ कोई आदेश नहीं है अदालत का एक भी आदेश नहीं है अदालत का किसी आदालत ने ऐसा आडर नहीं पास किया कि हेमन सुरेन दोशी है कोई अदालत नहीं है जिसने हेमन सुरेन को दोशी कहा है अभी जांच चल रही है 10 साल जांट चलेगी फिर क्यूं हेमन सोरेन को जेल में डाला गुंडागर्दी है मोधी की गुंडागर्दी की तहर जह सो किसी भी पक्टाख को भी पकड़ की जेल में डाल देँगे ये तो गुंडागर्दी चला दी पूरे मेरे खिलाफ क्या दोश है कोई दोश नहीं है मेरे को किसी अदालत ने दोशी नहीं कहा मेरे को किसी अदालत ने भरष्टाचारी नहीं कहा किसी अदालत का मेरे खिलाफ कोई आदेश नहीं है मेरे को पकड़ के जेल में डाल दिया कल को किसी चमपई जी को जेल में डाल देंगे इनको जेल में डाल देंगे किसी को भी पकड़ की जेल में डाल देंगे ये तो सरासर इन्होंने गुंडा गर्दी मचा रखी है मोदी जी आदिवासी समाज से नफरत करते हैं हेमन सोरेन जी केवल जारखंड के नेता नहीं है हेमन सोरेन जी पूरे देश के आदिवासी समाज के सबसे बड़े नेता हैं कहीं चले जाईए आप मैं गुजरात गया वहां पे लोग हहमन सुरेंजी को याद करते हैं आप मद्धे प्रदेश चले जाईए चछतिस गड़ चले जाईए सारे देश के पूरे आदिवासी समाज के नेता है हमन सुरेंजी आ रहूं मैं उस पे आ रहूं चिंता मत कीजिए आद सभी मुद्धे उठाएंगे पूरे देश में जितने राज्जी हैं जितने मुख्यमंत्री हैं सारे मुख्यमंत्री मिलाके पूरे देश में केवल एक मुख्यमंत्री है जो आदिवासी समाज से है हेमंद सुरेन और उनको भी पकड़के उन्होंने जेल में डाल दिया उनके पिता जी शिबू सुरेन ने जारखंड राज्य बनवाने के लिए तपस्या की थी जेल गए थे डंडे खाये थे बहुत संघर्ष किया था आप लोगों के साथ मिलके जारखंड की जनता के साथ मिलके शिबू सुरेन ने संघर्ष किया था बहुत उन्हों ने तपस्या की इस दिन ये दिन देखने के लिए की थी कि एक दिन जारखंड राज्य बनेगा और मेरे बेटे को जेल में डाल देंगे दुख होता है और आज शिबू सुरेन जी की जो मैं पूछ रहा था भी जब आरा रस्ते में मैंने पूछा चमपई जी से उनकी कैसी तबियत है उनकी तबियत इतनी ज़्यादा खराब है इतनी ज़्यादा खराब है ऐसे वक्त में तो आदमी को उनके बेटे को जेल के अंदे डाल दिया तो मैं आज आप सब लोगों से पूछने के लिए आया हूँ मोधी जी ने देश के पूरे आदिवासी समाज को ललका रहा है मोधी जी ने पूरे आदिवासी समाज को चुनौती दिये कि मैंने तुम्हारे नेता को सबसे बड़े नेता को जेल में डाल दिया जो करना है कर लो आज मैं आप से पूछने आया हूं हमने चूड़ियां पहन रखी है क्या चुप बैठोगे क्या कुछ करोगे पूरे आदिवासी पूरी देश के आदिवासी समाज को मोदी जी ने चुनोती दिया कुछ जो करना है कर लो मैं तो तुम्हारे नेता को जेल में डालूँगा 25 माई को और 1 जून को जब वोट डालने के लिए जाओ इतना बटन दबाना इतना बटन दबाना कि उसकी आवाज ये जब बटन दबाते हो आवाज आती है ना पीं वो आवाज मोदी जी के कानों में गुंजीनी चाहिए वो आवाज अभी जैसे भाई ने बात उठाई राम मंदिर बना राम मंदिर का उद्गाटन हुआ पूरे देश ने जश्न मनाया हमें भी बड़ी खुशी हुए हमारे भगवान श्री राम चंदर जी का मंदिर बना हमारे इश्ट देवता का मंदिर बना लेकिन उस मंदिर का उद्गाटन किसे करना चाहिए था राश्ट्रपती को प्रधान मंतरी को भी होना चाहिए था हम इसकी वो नहीं करते लेकिन उसका उद्गाटन राश्ट्रपती को करना चाहिए था कि नहीं करना चाहिए था राश्ट्रपती को क्यों नहीं बुलाया राश्ट्रपती को क्यों नहीं बुलाया क्यूंकि वो आदिवासी है क्यूंकि वो आदिवासी है इसलिए नहीं बुलाया राश्ट्रपती को आपका इतना अपमान करते हैं मोधी जी आपको राम मंदिर में नहीं बुलाते आपके नेता को जेल में डाल देते हैं अब भी अगर चुप रहोगे तो ऐसी दमन होता रहेगा 25 मई 25 मई 25 मई इस बार अगर एक भी सीट जारखंड से आई अगर मोदी जी की एक भी सीट जारखंड से आई तो ये दमन और बढ़ेगा आने वाले समय के अंदर मोदी जी सिर्फ आप से डरते हैं और हेमन सोरेन जी वो जेल में रहेंगे की बाहर आएंगे ये आपके उपर निर्भर करेगा अगर आप लोगों ने कमल का बटन दबाया तो हेमन सोरेन को जेल में रहना पड़ेगा अगर आपने इंडिया का ड़बंदन का बटन दबाया तो चार तारिक को नतीजे आएंगे पांच तारिक को हेमन सोरेन आपके बीच में होंगे दोस्तो सोच लेना अच्छा भी आपके आथ में है अगर आपने गलती से कमल का और ये जितने यहां लोग आएंगे हैं आप सब की जिम्मेदारी दे रहूंँ है अपने अपने गाउं में जाना है अपने अपने महले में जाना है जाके सब को पडोसियों को बताना है गली में बताना है गाउं में बताना है कोई कमल का बटन नहीं दबाएगा अगर आप कमल का बटन दबाओगे तो आप अपने आदिवासी समाज के साथ आप अपने जारखंड के साथ धोखा करोगे विश्वास गात करोगे पीट में छुरा गोपे गए आप अपने आदिवासी समाज को सब को बता देना कि अगर आपने कमल का बटन दबाया तो हमारा हेमन सुरेन जेल में रहेगा और अगर आपने इंडिया का डबंदन का बटन दबाया तो आपका हेमन सुरेन पांच तारिक को आप लोगों के बीच में आपका बेटा आपका भाई आप लोगों के बीच में होगा इन लोगों को इतना घमंड हो गया इतना घमंड हो गया अपने आपको भगवान समझने लग गई ये लोग भगवान जगनात को कौन-कौन मानता है हाथ खड़े करो भगवान जगनात को कौन-कौन मानते हैं कौन-कौन उनकी पूजा करते हैं भगवान जगननात पूरी काईनात के युनिवर्स के देवता माने जाते हैं जगतनात, जगननात, जगतनात कल भारतिय जन्ता पार्टी के जो सबसे बड़े प्रभीता है संवित पात्रा उन्होंने कहा कि भगवान जगननात मोदी जी के भगते हैं मैं समझता हूँ ये हसने वाली बात नहीं है ये बहुत पीड़ा दायक बात है बहुत दुख देने वाली बात है ये लोग अपने आपको भगवान जगनात के भी उपर समझने लग गए कि मोदी जी भगवान जगनात मोदी जी के भगता है मोदी जी भगवान जगनात के भी उपर हो गए इस बार इनको बदला तो मिलना चाहिए इस एहनकार का तो नीचे लाना चाहिए होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए ये लोग क्या नारा लगाते है जो राम को लाएं हैं हम उनको लाएंगे अरे तुम राम को लाए हो इस दुनिया में कौन हमें लाया है भगवान राम हमें लाए है मेरे मैं अगर इस दुनिया में पैदा हुआ तो भगवान जगनात की वज़े से पैदा हुआ भगवान राम की वज़े से पैदा हुआ इस दुनिया के अंदर भगवान राम ने मुझे जनम दिया भगवान राम की वज़े से मेरा आज इस पृत्वी के उपर मेरा आना हुआ और ये लोग कहते हैं मोदी जी भगवान को लाएं है ये क्या पक्वास कर रहे है इनके हैंकार को क्या हो गया इस बार बटन दबाके इनके हैंकार को चूर करना है हम लोगों को और एक बहुत खतरनाक बात हो रही है इन्होंने कहा चार सो सीट चाहिए चार सो सीट चाहिए चार सो इनसे पूछा क्यों चाहिए क्यों चार सो सीट चाहिए तीन सो में भी काम चल जाएगा बोले नहीं मोधी जी को बड़े काम करने हैं इनसे पूछा क्या बड़े काम करने हैं कुछ बताओ तो सही पता चला मोधी जी को रिजर्वेशन खतम करना है SC का रिजर्वेशन खतम करना है आदिवासी समाज का रिजर्वेशन खतम करना है OBC का Reservation खतम करना है अगर अपना Reservation बचाना चाहते हो अब जितने भी दिन बचे हैं आप तो वोट दोगे इंडिया कटबंदन को मेहनत करनी पड़ेगी रात दिन मेहनत करनी है सोना नहीं है घर घर जाके परचार करना पड़ेगा और मोदी जी को हटाना पड़ेगा देश को बचाना पड़ेगा आज मैं दिल्ली से आया हूँ मेरा स्वार सितना कहली जीए कि मैं अपने भाई हिमंद सोरेन के लिए आया हूँ लेकिन आज मैं जोली फैला के आप लोगों के सामने देश को बचाने की अपील करने के लिए आया हूँ अगर मोदी जी दुबारा आ गए देश नहीं बचेगा, समविधान नहीं बचेगा बाबा साब अम्बेट करके समविधान को खतम कर देंगे ये लोग रिजर्वेशन खतम कर देंगे और रिजर्वेशन नहीं बचेगा तो आप सोच सकते हो कि असी समाज का इस आदिवासी समाज का उसके बाद क्या होगा तो पूरे तन, मन, धन से ये चुनाव कोई मामूली चुनाव नहीं है ये चुनाव भारत के अस्थित्व का चुनाव है दोस्तों और पूरे देश में इस टाइम इनके खिलाफ माहौल है मैं, मुझे 21 दिन दी हैं सुप्रीम कोट ने इन 21 दिनों में मैं पूरे देश में घूम रहा हूँ पूरे देश में घूम रहा हूँ मेरी पूरी कोशिश है जितना कोशिश करके रात दिन इनकी जितनी सीटे कम कर सकू करूँ तो मैं पंजाब गया, कुरक्षेत्र गया, हर्याना गया, भिवंडी गया, बंबई गया, लखनव गया, जम्शित पुराया हूँ चारों तरफ जनता इन से बहुत नराज है इतनी महंगाई हो गई, इतनी महंगाई हो गई, लोगों के घर के खर्चे नहीं चल रहे पेट्रोल महंगा हो गया, डीजल महंगा हो गया, गैस महंगी हो गई, खाने का समान महंगा हो गया, दूद महंगा, हर चीज महंगी हो गई और कमाई एनी कमाई बढ़नी रही है बच्चे डिगरी करकर के घर में बैठे हैं पूरे देश में इस टाइम इनके खिलाफ महौल है चार तारिख को मैं आज आप लिख लीजिए मोधी सरकार वापस नहीं आ रही है अब पूरा देश इनको हराने के लिए लगा हुआ है चार तारिख को इंडिया का धबंदन की सरकार बनेगी और मैं उमीद करता हूँ कि पांच तारिख को मेरा भाई हमन सुरेन जेल से वापस आएगा और मेरे को भी ये कह रहे हैं तारिख को जेल जाना पड़ेगा लेकिन अगर इंडिया का धबंदन की सरकार बनी तो मैं भी जेल से बाहर होँगा आप लोगों के बीच में होँगा आप सब लोगों से विंती करता हूँ कि यहां के जो कैंडिडेट है महौनती जी उनको भारी भहुमत से आपतीर कमान का बटन दवा के जिताईएगा और आज भगवनत मान साब भी आने वाले थे मेरे साथ लेकिन उनके पंजाब में कई सारे कारेकरम लगे वे थे उन्होंने आपके लिए शुब संदेश भेजा है पंजाब से लेकिन चार तारीक को इंडिया का डिबंदन की सरकार बनने के अद मैं और भगवनत मान साब आप लोगों का शुक्रिया आदा करने के लिए आपके बीच में जरूर आएंगे भारत मता की